जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत जबरदस्त और बेहतर होंगे। चलिए, तो आज हमारा टॉपिक होने वाला है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। जैसे कि स्टूडेंट कह भी रहे थे कि सर जो हाईलाइट्स हैं वो एग्जाम पर्पज से, mppsc और अदर एग्जाम के पर्पज से वो कवर करा दिए जाएं। तो आज हम काफी महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। आज हम प्रमुख निधन जो इंपॉर्टेंट obituaries हैं 2023, 2022 वो कवर करने वाले हैं, क्योंकि एग्जाम में यहां से बनता है आपका क्वेश्चन जिसके अंतर्गत पूछा जाता है कि ये शख्सियत या व्यक्तित्व जिनका निधन हुआ ये किस फील्ड से बिलोंग करते थे। तो ये आज हम बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं, क्योंकि साथ ही साथ यहां पर जो फैक्ट एग्जाम की दृष्टिकोण से बनेंगे वो भी हम क्लास में कवर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। कुछ हाईलाइट्स भी देखते जाना, मैं यहां कवर करता जा रहा हूं। सबसे पहले आपको यहां पर जो फोटो दिख रही है वो दिख रही है मिल्खा सिंह की। किनकी दिख रही है? मिल्खा सिंह। आपको जानकारी होगी जब हम मिल्खा सिंह की बात करते हैं, बहुत ही महान एथलीट और धावक। इनका सपना था कि ओलंपिक में हम मेडल लेकर आए, लेकिन इनका जो सपना है वो नीरज चोपड़ा ने फिलहाल पूरा किया ओलंपिक 2022 में, टोक्यो ओलंपिक में। अब यदि हम बात, बात करें तो नाम आता है धावक मिल्खा सिंह, इनका निधन हो गया। ये एक obituaries काफी इंपॉर्टेंट है और ये आपके इक्यानवे साल के थे। 1958 के टोक्यो एशियाई खेलों में इन्होंने 200 मीटर और 400 मीटर की दौड़ में गोल्ड मेडल हासिल किया था। ठीक है, साथ ही साथ यदि हम इनकी बुक की बात करें तो इनकी जो बुक है उसका नाम है रेस ऑफ my life, जो आपको याद रखना है क्योंकि एग्जाम में ऑटोबायोग्राफी से भी क्वेश्चन बनते हैं। और भारत सरकार ने इनकी उपलब्धियों को देखते हुए 1959 अर्थात उन्नीस सौ उनसठ में इनको पद्मश्री से भी सम्मानित किया। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो प्रमुख निधन के अंतर्गत आपसे बन सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अगली जो आपको यहां पर फोटो फ्रेम दिख रही है वो दिख रही है दिलीप कुमार। ठीक है, दिलीप कुमार जिनका निधन 2021 में हो गया और आप सभी को पता होगा दिलीप कुमार का जब नाम आता है तो आपको कौन सी मूवी याद आती है और उसका नाम है अंदाज। दिलीप कुमार की बात करें तो उनकी एक ऑटोबायोग्राफी भी जिसका नाम है सब्सटेंस एंड द शैडो। ये जो मैं इधर पर नाम लिख रहा हूं सब्सटेंस एंड द शैडो, ये ऑटोबायोग्राफी है दिलीप कुमार की। और दिलीप कुमार बहुत ही बेहतरीन एक्टर के तौर पे जाने जाते थे। और इनकी फिल्म की बात करें तो इन्होंने अपने फिल्म कैरियर 1944 में ज्वार भाटा से इसकी शुरुआत की थी। और यदि हम इस कुछ पॉइंट्स की बात करें मूवी की तो इनकी अंदाज फिल्म तो मैंने भी देखी, बहुत बेहतरीन, दाग हो गई, आन है, देवदास है, और फिर जब नाम आता है मुगले आजम का तो वाह भैया वाह, क्या बेहतरीन फिल्म थी मुगले आजम, जो कि 1955 में आई थी। इन्होंने यहां पर बेहतरीन रोल निभाए हैं। नाम है दिलीप कुमार। तो दिलीप कुमार जिनका हाल ही में निधन हुआ, ये किस क्षेत्र से बिलोंग करते थे? तो फटाफट से याद रखना, आंसर हो जाएगा एक्टर, अभिनेता के तौर पे। चलिए अगला पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं।
अगली आपको यहां पर जो फोटो फ्रेम दिख रही है वो है लता मंगेशकर, जो बहुत ही बेहतरीन गायिका सिंगर, और ये एकमात्र ऐसी गायिका है जो कि हर लैंग्वेज में पर्टिकुलर कैटेगरी में आपका फिलहाल जो म्यूजिक कैटेगरी की बात करें तो यहां पर ये गायिका के तौर पे जानी जाती हैं। ठीक है, लता मंगेशकर जो कि भारत की सबसे लोकप्रिय और गायिका के तौर पे जानी जाती, और पुरस्कार की बात करें तो आप देख रहे हैं इन्हें भारत सरकार के द्वारा हर एक पर्टिकुलर कैटेगरी में सम्मानित भी किया जा चुका है। देखो, जब दादा साहब फाल्के पुरस्कार की बात करते हैं तो आपको जानकारी होगी, दादा साहब फाल्के पुरस्कार हमारे भारत का सबसे बड़ा फिलहाल सम्मान या पुरस्कार फिलहाल माना जाता है, जो लाइफ टाइम अचीवमेंट में भी दिया जाता है, जो कि 2020 का भी लेटेस्ट आशा पारेख को भी दिया गया। तो ये सम्मान भी इनको मिल चुका है। साथ ही साथ बात करें तो पद्म भूषण, पद्म विभूषण भी इनको सम्मानित किया जा चुका है। और भारत का सबसे बड़ा जो सिविलियन अवार्ड है वो 2001 में, 2001 में लता मंगेशकर जी को प्राप्त हो चुका है। तो ये एक निधन संबंधित बहुत बड़ी क्षति भारत के लिए नाम आता है लता मंगेशकर जी का। ठीक है, अगला पॉइंट। अब ये फोटो आप जरा ध्यान से देखिए, तो ये फोटो देखने के बाद आपके दिमाग में एक शख्सियत चेहरा आता है, और वो आता है कि ये बहुत सारे गोल्ड ऑर्नामेंट्स आपको फिलहाल देखने को इनको मिलेंगे, और साथ ही साथ ग्लास जो चश्मा है ब्लैक कलर का, काफी एपिसोड और आ, काफी ऐसे जो लोकप्रिय आपके सीरियल्स हैं, जो आपके लिटिल चैंप हो गया या आपके संगीत के कुछ हो गए, तो उसमें ये जज के तौर पे भी देखे गए हैं। नाम है बप्पी दा, जिनको शॉर्ट में लोग बोलते थे, और इनका वैसे नाम है बप्पी लाहिड़ी। और इनका जो संबंध है किस पर्टिकुलर कैटेगरी से, तो याद रखिएगा नाम हो जाएगा मशहूर गायक हैं, इनका निधन हो गया, और रॉक स्टार। और जैसे कि मैंने आप फोटो में आप देख पा रहे हैं तो बप्पी दा सोना पहनना और साथ ही साथ गोल्ड के साथ साथ जो चश्मा है इसके तौर पे इनकी विशेष शख्सियत जानी जाती थी। ठीक है, ये पॉइंट आप लोग याद रखना। और इनका जो असली नाम था वो था अलोकेश लाहिड़ी, तो ये भी पॉइंट आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, अगला नाम आता है, ये फोटो आप देखिएगा तो नाम आता है आपका कत्थक घराने से, नाम है पंडित बिरजू महाराज। ये जो पंडित बिरजू महाराज हैं, ये यदि हम बात करें तो इनका जो वास्तविक नाम था वो था ब्रज मोहन मिश्रा। और यदि इनकी कैटेगरी की बात करें तो कत्थक, जो कि उत्तर प्रदेश में हम नाम से जानते हैं, क्लासिकल डांस के तौर पे जानते हैं, ये उसके बहुत ही विशेष नर्तक की कैटेगरी में इनका नाम आता है। तो नाम याद रखिएगा Pandit Birju Maharaj, category Kathak, classical dancer category में। और ये आप इनकी फोटो यहां पर देख पा रहे हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट obituaries एग्जाम के दृष्टिकोण से आपकी बन सकती है। ठीक है, अगला पॉइंट, अगला नाम आता है वो है आपका गुलाम मुस्तफा खान, जिनका निधन हो गया, जिनकी फोटो आप फ्रेम में यहां पर देख पा रहे होंगे। तो ये जो मैं नाम बात करूं आपका उस्ताद गुलाम मुस्तफा खान, तो इनका निधन हो गया। और ये कौन थे? ये आपके संगीतकार थे। और इनकी यदि कैटेगरी की बात करें तो इन्हें पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो आप देख रहे हैं हर एक कैटेगरी में इन्हें पुरस्कार मिल चुके हैं, क्योंकि भारत का चाहे वो सेकेंड हाईएस्ट अवार्ड हो, थर्ड हाईएस्ट हो, फोर्थ हो, ये सारे अवार्ड इनको फिलहाल मिल चुके हैं। तो ये पॉइंट भी आप लोग यहां पर याद रख लीजिएगा। संगीतकार एक विशेष नाम, नाम है उस्ताद गुलाम मुस्तफा खान। अगला पॉइंट, इनकी तो बहुत ही ज्यादा फैन फॉलोइंग भी रही है और हो सकता है आपके पसंदीदा ये रहे हो। यदि आपके पसंदीदा रहे तो जरूर कमेंट करके बता देना क्या आप इनको जानते हैं या फिर नहीं। तो टीवी इंडस्ट्री में बहुत बड़ा नाम, जब हम बिग बॉस की बात करते हैं तो नाम आता है सिद्धार्थ शुक्ला का, और ये बिग बॉस का जो तेरहवां सीजन था ये उसके विजेता भी रहे थे। नाम है क्या? तो नाम हो जाएगा सिद्धार्थ शुक्ला। और आपको याद होगा यदि मैं एक पर्टिकुलर यहां पर पॉइंट की बात करूं तो सीरियल जो एक था जिसका नाम बालिका वधू, हो सकता है आप सभी ने इसको देखा जरूर होगा। तो बालिका वधू में सिद्धार्थ शुक्ला ने पहले पहचान बनाई, लेकिन जो उन्हें विशेष पहचान मिली वो कहां से मिली? तो ये बिग बॉस से मिली, क्योंकि तब उनकी फैन फॉलोइंग बहुत ज्यादा फिलहाल बढ़ी थी। ठीक है, आगे बात करते हैं। अगला नाम आता है रामानंद सागर में रावण कैरेक्टर का, और रावण का जो अभिनय इन्होंने किया था, मुझे नहीं लगता कि इनके बाद फिलहाल कोई रावण का अभिनय किसी ने इतना बेहतर किया होगा, जिनका नाम आता है अरविंद त्रिवेदी। नाम क्या आता है? अरविंद त्रिवेदी। और अरविंद त्रिवेदी को जो विशेष पहचान मिली वो विशेष पहचान कहां से मिली? तो आंसर होगा रामानंद सागर के रामायण से असली पहचान मिली, जो कि 1987 में, ठीक है, रामायण, नाम है इनका अरविंद त्रिवेदी। ठीक है, नाम क्या है? अरविंद त्रिवेदी। ये सीबीएफसी अर्थात centre board for film certification के एक्टिंग चेयरमैन भी फिलहाल बने थे। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में बीजेपी की टिकट से सांसद भी बने, लेकिन विशेष पहचान रामानंद सागर की रामायण में मिली। नाम है अरविंद त्रिवेदी। अगला पॉइंट, जितने भी हाइलाइट्स प्रमुख निधन है वो हम सब क्लास में डिस्कस कर रहे हैं, ये जरूर आप लोग नोट डाउन कर लेना क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट है और ये वो पार्ट है जो स्टूडेंट नहीं पढ़ते हैं, है ना। तो यहां से एग्जाम में क्वेश्चन आता है, एक दो क्वेश्चन हर एक पेपर में देखे जाते हैं। अगला नाम आ रही फोटो आप देखिएगा तो इनका नाम है जगन्नाथ पहाड़िया।
जो कि राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री रहे, इनका निधन हो गया। और ये हाईलाइट्स क्यों रहे तो इनके बारे में बता देता हूं, क्योंकि इनका राजस्थान में मुख्यमंत्री का जो कार्यकाल था वो तो बहुत कम का था, लेकिन उस कार्यकाल के दौरान भी इन्होंने कुछ ऐसी चीजें कर दिखाई जो कि कई गवर्नमेंट नहीं कर पाई। तो जब यहां पर तेरह महीने की बात करते हैं राजस्थान के मुख्यमंत्री के तौर पे, तो इन्होंने उस कार्यकाल में पूरी तरह से शराबबंदी लागू कर दी थी, इसलिए इनका नाम काफी प्राथमिकता से लिया जाता है। नाम है इनका जगन्नाथ पहाड़िया, जिनकी फोटो आप यहां पर देख पा रहे हैं, इनका भी निधन हो गया। तो कौन? तो आंसर हो जाएगा राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री। अगला पॉइंट, अगला नाम आता है आवाज, मन की आवाज प्रतिज्ञा, ठाकुर सज्जन सिंह। बहुत, मेरे तो बहुत बेहतर, मतलब मेरे लिए तो बहुत बेहतर ये एक्टर थे, क्योंकि एक बहुत विशेष नाम और क्या एक्टिंग जबरदस्त। जब एक्टिंग की बात आती मन की आवाज प्रतिज्ञा, तो क्या शानदार एक्टिंग की थी, मैं तो इनका फैन था। नाम है ठाकुर सज्जन सिंह, ये तो आप सभी ने सुना होगा, लेकिन क्या आप लोगों ने इनका वास्तविक नाम सुना? तो वो दिक्कत है, वो नहीं सुना होगा। इनका नाम आता है अनुपम श्याम। क्या नाम आता है? अनुपम श्याम, जिनका निधन हो गया और ये टेलीविजन के साथ साथ फिल्म की कैटेगरी से भी जुड़े हुए थे। और यहां पर मेंशन भी जो मैंने भी आपको बताया, मन की आवाज प्रतिज्ञा में जो ठाकुर सज्जन सिंह का कैरेक्टर निभाया था वो लोगों के लिए जीवंत हो गया था, लोग सदैव इनको कहीं ना कहीं अमृत हो गए। कैरेक्टर का नाम था ठाकुर सज्जन सिंह। इसके अलावा प्रतिज्ञा टू में भी ये काम कर रहे थे, कुछ मूवी भी आई हैं जिसमें गोलमाल तो मैंने इसमें देखा भी है, लगान मूवी में भी इन्होंने काम किया। इसके अलावा मुन्ना माइकल, दस्तक दिल से, कुछ बॉलीवुड फिल्मों में भी नाम इन्होंने बनाया। नाम है इनका ठाकुर सज्जन सिंह, जिनका निधन हो गया। तो ये भी आप लोग इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स में याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला नाम आ रहा है, ये जो फोटो आप देख रहे हैं ये है वीरभद्र सिंह की, जो कि हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। तो यदि आपकी परीक्षा में बोलता है कि हाल ही में जो वीरभद्र सिंह है जिनका निधन हो गया, तो ये कौन? तो याद रखना ये आपके हिमाचल प्रदेश के छह बार क्या रहे, तो ये मुख्यमंत्री रहे, जिनके ईयर आप यहां पर मेंशन देख पा रहे हैं। और साथ ही साथ ये यूपीए सरकार जो कि कांग्रेस अलायंस है उसमें ये कैबिनेट मंत्री भी रहे। नाम है इनका, तो आंसर हो जाएगा वीरभद्र सिंह। कैटेगरी में महत्वपूर्ण निधन में इनका नाम आता है, याद रखिएगा। अगला पॉइंट, आपने देखा होगा जब कोविड नाइनटीन आया, जब कोविड कोरोना चल रहा था, तो उस समय जब आप घर में बैठे हुए तो बहुत सारे इंटरव्यू आपने इनके देखे होंगे। मैंने तो इनके बहुत इंटरव्यू देखे जिससे ये लोग लोगों के लिए अवेयरनेस को लेकर कि कैसे हम कोविड से अवेयर रहें, हम कोविड के कैसे प्रोटोकॉल फॉलो करें और कोविड से हमें घबराना नहीं है, उसको लेकर बहुत सारे इंटरव्यूज ये देते रहें। नाम है इनका डॉक्टर के के अग्रवाल, ये भी आप लोग याद रखिएगा, जो कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के पूर्व अध्यक्ष और साथ ही साथ पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित रहे। इनका कोविड की वजह से, कोरोना संक्रमण की वजह से क्या हो गया, निधन हो गया। तो ये पॉइंट आप लोग याद रख लेना। नाम है डॉक्टर के के अग्रवाल, कैटेगरी चिकित्सा, कैटेगरी चिकित्सा। अगला पॉइंट, अगला नाम आता है भारत देश के पहले CDS, chief of defence staff. जब पहली बार सीडीएस अर्थात चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी आर्मी, एयरफोर्स, नेवी में जो हेड हैं वो है सीडीएस, और वो पहले चुने गए थे जिनका नाम है जनरल बिपिन रावत। इनका क्या नाम हो जाएगा? जनरल बिपिन रावत। ये भारत के पहले सीडीएस जिनकी आप यहां फोटो भी देख पा रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका एयरक्राफ्ट जो इनका था हेलीकॉप्टर, वो क्रैश हो गया तो उसकी वजह से ये शहीद हो गए। तो नाम आता है जनरल बिपिन रावत। याद रखना भारत के पहले सीडीएस थे, इनका भी निधन हो गया है। ये आपके लिए एक हाईलाइट्स इंपॉर्टेंट बन सकता है एग्जाम के दृष्टिकोण से। काफी बेहतर भी काम किया था उन्होंने, बहुत सारा गवर्नमेंट को लेकर जो रूल्स एंड रेगुलेशन थे आर्मी, एयरफोर्स, नेवी की, बहुत अच्छी इन्होंने बेहतर अपने कार्यकाल के समय में की थी। चलिए अगला पॉइंट, अगला नाम आता है क्रिकेटर की जगत से या क्रिकेट की दुनिया से, जिसमें नाम है शेन वॉर्न का। शेन वॉर्न की ऑटोबायोग्राफी भी काफी पॉपुलर, जिसका नाम है नो स्पिन। ये आपकी शेन वॉर्न की आपकी पर्टिकुलर लिखी गई किताब है। तो शेन वॉर्न की यदि हम बात करें तो शेन वॉर्न नाम आता है ऑस्ट्रेलिया से, और ये आपके क्रिकेटर और 23 साल की उम्र में, 23 साल की उम्र में इन्होंने भारत के खिलाफ, ठीक है, सिडनी टेस्ट में अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू भी किया था। ये नाम आप याद रखिएगा, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं। अगली फोटो अभी मैंने क्लास में भी डिस्कस किया था daily current affairs के अंतर्गत, नाम है पुलित्जर पुरस्कार। पुलित्जर पुरस्कार के अंतर्गत यदि हम बात करते हैं 2022 के पुलित्जर पुरस्कार, जो कि पत्रकारिता, फोटोग्राफी और इस तरह की जर्नलिज्म की कैटेगरी में दिया जाता है, उसमें नाम आता है दानिश सिद्दीकी का। और ये अफगानिस्तान में जो सेना और अफगानिस्तान तालिबान को लेकर संघर्ष जारी था, उसमें फोटो कवरेज के लिए गए हुए थे, वहां इनको शूट कर दिया गया था, इनके गोली लग गई थी और इनका निधन हो गया था। और ये राइटर्स जो मैगजीन है वहां से फिलहाल फोटोग्राफर भी हैं, ठीक है। नाम यहां आता है कि इनका दानिश सिद्दीकी। तो ये बहुत पॉपुलर फोटोग्राफर और साथ ही साथ राइटर्स जो अंतरराष्ट्रीय एजेंसी है अमेरिका, उसमें ये कार्यरत भी थे। तो इनको, इनका भी निधन हो गया। कौन? आंसर हो जाएगा पत्रकार या फिर आपके फोटोग्राफी कैटेगरी में पत्रकारिता जर्नलिज्म में। नाम है दानिश सिद्दीकी, भारतीय मूल के। चार फोटोग्राफर को पुलित्जर पुरस्कार मिला था 2022 में, 2022 में।
अगला पॉइंट, अगली ये फोटो देखिएगा तो आपको याद आ रहा होगा, नाम आता है कल्याण सिंह का। और जब कल्याण सिंह का नाम आता है तो आपको याद रहना चाहिए कल्याण सिंह की कैटेगरी, मैं कैटेगरी की बात करूँ तो ये आपके उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री, ठीक है, या आप बोल सकते हो पॉलिटिशियन, राजनीतिज्ञ। और ये अपना पहला जो विधानसभा चुनाव था अतरौली से जीते थे, उत्तर प्रदेश विधानसभा में पहुँचे थे। और फिर ये उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ अस्सी तक उत्तर प्रदेश विधानसभा के सदस्य भी रहे, दो बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और इसके बाद में अलग-अलग लोकसभा सांसद और राजस्थान हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल के तौर पे भी इनको जाना जाता है। नाम है इनका कल्याण सिंह। नाम क्या है? कल्याण सिंह, ठीक है। जितने भी मैं डेटा करवा रहा हूँ सब आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको मिस मत करना, प्रॉपर नोट भी करते जाना। अगला नाम आता है चंदन मित्रा। ये जो नाम आता है चंदन मित्रा, ये पायोनीर एक मैगजीन है, उसके एडिटर इन चीफ और मैनेजिंग डायरेक्टर भी थे। तो इनका भी संबंध हो गया किस कैटेगरी में, तो आप बोल सकते हो पत्रकारिता मैगजीन कैटेगरी में। और इसके बाद में ये पॉलिटिशियन भी चुने गए क्योंकि ये राज्यसभा सांसद भी रहे, ठीक है, राज्यसभा सांसद भी रहे। ममता बनर्जी की तृणमूल जो कांग्रेस पार्टी है उन्होंने ये ज्वाइन कर ली थी, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट। अब ये आप सभी के हो सकता है बहुत फेवरेट एक्टर रहे हों और मैंने तो इनकी बहुत सारी मूवी भी देखी है और काफी बेहतरीन लोग इनको फॉलो भी करते हैं, बहुत पसंद करते हैं इन्हें। तो इनका निधन हो गया, नाम है इनका पुनीत राजकुमार। और आप देख रहे हैं कितनी बेहतर स्माइल आपको इनकी यहाँ पर दिखाई दे रही है। आप लोगों को यदि इनकी कोई मूवी याद आए तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। नाम है पुनीत राजकुमार। और यदि मैं इनकी बात करूँ तो इन्होंने कैटेगरी में पहले बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया था, फिर बेटाड़ा होवू में नजर आए थे और कन्नड़ अभिनेता के तौर पे इनको लोग जानते हैं। नाम है पुनीत राजकुमार। तो ये पॉइंट भी आप लोग याद रखिएगा। ये इनकी फोटो दिख रही है, इनको लोग बहुत ज्यादा, इनकी फैन फॉलोइंग बहुत ज्यादा जबरदस्त थी। जैसे मैंने सिद्धार्थ शुक्ला का बताया वैसे ही यहाँ पर नाम आता है पुनीत राजकुमार का, ठीक है। अगला नाम ये फोटो देखिएगा तो नाम आता है बाबा साहब पुरंदरे। इनको इतिहासकार के तौर पे जाना जाता था और बहुत सारे ऐसे इतिहास से संबंधित जानकारी भी इन्होंने उपलब्ध कराई है। साथ ही साथ ये थिएटर कलाकार के रूप में भी इन्होंने अपनी पहचान बनाई थी। नाम है बाबा साहब पुरंदरे। तो ये पॉइंट भी आप एग्जाम की दृष्टिकोण से याद रखना, क्योंकि जनरली मैंने देखा है जो महत्वपूर्ण निधन है, जो व्यक्तित्व जिनके निधन हो गई, जिनकी डेथ हो गई, यहाँ से एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। तो इन क्वेश्चन को गलत मत करना, क्योंकि इनके संबंधित जो फील्ड है, क्षेत्र है, वो आपके एग्जाम में पूछता है, ठीक है।
अगला पॉइंट, अगला नाम आता है ब्रह्मा मिश्रा। यदि आपने मिर्जापुर देखी होगी, कालीन भैया याद आ रहा है, तो उसमें मिर्जापुर आपकी जो मूवी थी उसमें ब्रह्मा मिश्रा काफी पॉपुलर हुए थे, क्योंकि इन्होंने मिर्जापुर में एक विशेष पहचान बनाई थी। आपको याद आ रहा होगा, मुन्ना भैया के दोस्त थे, नाम है ब्रह्मा मिश्रा, ठीक है। 2013 में मूवी में काम किया। इसके बाद कुछ और मूवी आई जिसमें केसरी है, माउंटेन मैन है, बद्री की दुल्हनिया है, सुपर थर्टी और दंगल में भी इन्होंने अभिनय किया। नाम क्या है? ब्रह्मा मिश्रा। तो कैटेगरी कौन सी हो गई? तो आंसर हो गया एक्टर, अभिनेता जिनका निधन हो गया है। अगला पॉइंट, अगला पॉइंट आ रहा है, यहां पर यदि आप फोटो देखिएगा तो हो सकता है आपको याद आ रहा हो, क्योंकि ये कौन बनेगा करोड़पति में भी जा चुकी थी केबीसी के सीजन में। आपको याद होगा फ्राइडे जो वॉरियर्स करके सीरीज आती थी उसमें ये देखने को, और उनको विशेष पहचान वहां से मिली थी। और इनको बोला जाता है मदर टेरेसा ऑफ महाराष्ट्र, क्योंकि इन्होंने पूरी अपनी लाइफ टाइम या लाइफ के ड्यूरेशन में, जीवन काल में केवल और केवल जो अनाथ बच्चे हैं उनकी देखभाल, उनकी जो फैसिलिटीज हैं, पढ़ाई है, एजुकेशन, वो कितना बेहतर किया जाए, तो उसको लेकर इन्होंने काम किया। और लगभग 1400 अनाथ बच्चों को इन्होंने गोद लिया और उनकी एजुकेशन, पूरी देखभाल इन्होंने अपनी जिम्मेदारी के तौर पे निभाया। नाम है इनका सिंधुताई सपकाल। ये पॉइंट आप याद रखना, इनको बोलते हैं महाराष्ट्र की मदर टेरेसा। और इनकी फोटो देखकर यदि आप याद कर पा रहे हैं तो जरूर कमेंट पे बताइएगा, ठीक है। अगला पॉइंट, अगला पॉइंट आता है, वो आता है आपको इब्राहिम अश्क से। और इब्राहिम अश्क की बात करें तो इनको देखकर यदि आपको कुछ पॉइंट याद आ रहे होंगे तो आप मुझे बताइएगा। इन्होंने कुछ शानदार गीत भी लिखे हैं। इस कैटेगरी में आपका नाम आता है कोई मिल गया, क्रश है, वेलकम है, जानसीन है, ब्लैक एंड व्हाइट है, आप मुझे अच्छे लगते हैं। इस बहुत सारी फिल्मों में इन्होंने भी काम किया है और इनका नाम है इब्राहिम अश्क। अगला पॉइंट, अगला नाम आता है रॉड मार्श। जो यहां पर नाम दिख रहा है आपको रॉड मार्श, ठीक है, रॉड मार्श, इनका जरा नाम देख लेना। तो जो रॉड मार्श हैं ये आपके ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं। कौन है आपके? ऑस्ट्रेलिया क्रिकेटर है। और ये आपको याद रखना एक पॉइंट कि ऑस्ट्रेलिया में 2016 पुरुष क्रिकेट टीम के मुख्य चयनकर्ता की भी इन्होंने भूमिका निभाई थी। अगला पॉइंट, अभिनेता राजीव कपूर। कपूर। अब राजीव कपूर जिनका निधन हो गया, तो राजीव कपूर से क्या याद रखोगे आप? तो जो राजीव कपूर है इनका निधन हो गया, तो ये आपके एक तो एक्टर, लेकिन इनकी यदि फिल्मों की बात करें तो ज्यादा कुछ खास इनका कैरियर नहीं रहा। लेकिन एक मूवी आई जिसका नाम था राम तेरी गंगा मैली, उसमें जबरदस्त हिट ये हुए थे, जबरदस्त हिट हुए थे इस कैटेगरी के अंतर्गत, ठीक है।
अगला नाम आता है हेमनंद बिस्वाल। हेमनंद बिस्वाल की बात करें तो पॉलिटिशियन कैटेगरी में नाम आएगा, और उड़ीसा में दलित नेता की कैटेगरी की बात करेंगे तो नाम आता है हेमनंद बिस्वाल का। और इन्होंने अपने पूरे कैरियर में आदिवासियों के लिए, समुदायों के लिए कितनी चीजें बेहतर की जाएं वो यहां पर फोकस की, और ये आपके उड़ीसा के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री भी रहे। नाम है हेमनंद बिस्वाल। अगली फोटो देखिएगा तो नाम आता है अभिषेक चटर्जी की, और ये अमर प्रेम, मधुर मिलन, ठीक है, और आपकी कुछ ऐसी मूवी जिसमें इन्होंने काम किया और ये बंगाली फिल्मों के तौर पे जाने गए। तो ये आपको सिर्फ इतना याद रखना है, एक्टर अर्थात अभिनेता, और अभिनेता में बात करें तो बंगाली अभिनेता में इनका नाम आता है। अगले आपको जो फोटो दिख रही दिख रही तरुण गोगोई की। तरुण गोगोई जिनका निधन हो गया, कौन? तो ये असम के पूर्व मुख्यमंत्री। कौन? असम के पूर्व मुख्यमंत्री, नाम हो जाएगा तरुण गोगोई, जिनका निधन हो गया है। 2001 से 2016 तक ये असम के मुख्यमंत्री भी रहे, तो असम के पूर्व मुख्यमंत्री, नाम है तरुण गोगोई। इसके साथ ही साथ यदि हम बात करें तो कांग्रेस में ये लगातार तीन विधानसभा चुनाव में जीत भी इन्होंने दिलाई, और ये सबसे लंबे समय तक असम के मुख्यमंत्री का भी रिकॉर्ड इन्होंने बनाया। अगला नाम आता है सौमित्र चटर्जी, जिनका निधन हो गया। ये कौन? तो आंसर हो जाएगा बंगाली अभिनेता सौमित्र चटर्जी। 2018 में इनको फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान भी मिल चुका है, जिसका नाम है लीजन डी ऑनर। तो ये कैटेगरी में सौमित्र चटर्जी 2022 में दादा साहब फाल्के अवार्ड, जो कि लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए दिया जाता है, वो भी इन्हें सम्मानित इनको किया गया है। अगला पॉइंट, अगला नाम आता है भानु अथैया। और हो सकता है आपने एक मूवी देखी उन्नीस सौ बयासी में आई थी, जिसका नाम है फिल्म गांधी, और उस गांधी फिल्म में जो कॉस्ट्यूम डिजाइन किया था वो किया था भानु अथैया ने, जिनको पर्टिकुलर कॉस्ट्यूम डिजाइन कैटेगरी में अवार्ड से सम्मानित किया गया। नाम है इनका भानु अथैया, ठीक है, याद रखना। फिर तो बहुत सारी कैटेगरी है यहां पर, लेकिन ये भारतीय पहली ऑस्कर विजेता थी और इनको ऑस्कर मिला था फिल्म गांधी के लिए कॉस्ट्यूम डिजाइन की कैटेगरी के अंतर्गत। किस कैटेगरी में? तो आंसर हो जाएगा कॉस्ट्यूम डिजाइन कैटेगरी में। अगला पॉइंट, अब जरा इनको देखो और मुझे बताओ क्या कुछ याद आ रहा है? आपने देखा होगा सीरियल जिसका नाम था बालिका वधू, नाम देखा है बालिका वधू? तो बालिका वधू कैटेगरी के अंतर्गत नाम आता है सुरेखा सीकरी का, क्योंकि इन्हें जो विशेष पहचान मिली थी यहां से मिली थी। इसके अलावा एक अभी रिसेंटली इनकी फिल्म आई थी, आपको याद होगा आयुष्मान खुराना के साथ में, उसमें भी इन्हें विशेष पहचान मिली थी। उस मूवी का नाम जरूर कमेंट करके बताइएगा। सुरेखा सीकरी कौन? एक्टर या अभिनेत्री बोल सकते हैं आप। और बालिका वधू में इन्हें विशेष पहचान मिली थी, और जबकि इस शो में इन्होंने नकारात्मक भूमिका भी निभाई थी, लेकिन पहचान मिली थी दादी सा कैरेक्टर के तौर पर।
अगला नाम आता है रोहित सरदाना। अब देखो रोहित सरदाना के यदि नाम आप लोग नहीं जानते हो, मुझे नहीं लगता कोई ऐसे स्टूडेंट होगा जो नहीं जानते हो, क्योंकि पत्रकारिता की दुनिया में यदि हम आज तक की बात करें तो आज तक में एक विशेष पहचान और विशेष लोगों के लिए जो फैन फॉलोइंग थी वो आपकी रोहित सरदाना के साथ में देखने को मिली होगी। कोविड के समय में इनका निधन हो गया और ये वरिष्ठ टीवी पत्रकार और कैटेगरी बात करें तो आज तक के अंतर्गत काफी विशेष पहचान इनको मिली थी। ठीक है, नाम है इनका रोहित सरदाना। अगली पॉइंट की बात करें तो अगला नाम आता है वो है समरेश मजूमदार। और समरेश मजूमदार जिनका निधन हो गया, ये आपके बंगाली लेखक थे, बंगाली लेखक थे जिनका निधन हो गया। और इन्होंने अनिमेश, अनिमेश श्रृंखला के अंतर्गत इनको जाना भी गया। लेखक कवि के साथ साथ इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। तो केवल आप इसमें इतना डेटा याद रखना कि बंगाली लेखक अर्थात राइटर, नाम है समरेश मजूमदार। ठीक है, चलिए अगली फोटो देखिएगा तो ये हैं आपके गायक केके। आपने शायद सुना होगा कि लाइव शो में ये इनकी डेथ हो जाती है और इनका जो वास्तविक नाम था वो था कृष्ण कुमार कुनाथ। और ये कौन, तो आंसर हो जाएगा आपके सिंगर या फिर गायक, नाम है केके। ठीक है, लाइव प्रदर्शन कर रहे थे ये, वहां पर कोलकाता में इनका निधन हो गया। अगली पॉइंट आता है भैया, इनकी भी बहुत खतरनाक थी फैन फॉलोइंग। ये पंजाबी गायक है जिनका नाम है सिद्धू मूसेवाला। आप सभी लोग यदि इनको जानते हो तो जरूर मुझे बताइएगा। सिद्धू मूसेवाला की यदि हम बात करें तो पंजाब के बहुत ही प्रसिद्ध गायक जो कि मनसा जिले के अंतर्गत आपके जवाहर गांव में बिलोंग करते थे। कुछ अज्ञात हमलावर थे जिन्होंने इन पर अटैक किया और इनका निधन हो गया था। ठीक है, तो ये पॉइंट आप लोग याद रखना। बहुत ही ज्यादा रैप के तौर पे, पंजाबी रैप के तौर पे इनको लोग पसंद करते थे और इनको फॉलो भी करते थे। नाम क्या हो जाएगा? सिद्धू मूसेवाला। अगला नाम आता है वो है एंड्रू साइमंड्स। अब देखो एंड्रू साइमंड्स की बात करें तो आपको एक तो याद रखना है ये कौन, क्रिकेटर, कौन क्रिकेटर, और क्रिकेटर भी कौन, तो आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। कौन से क्रिकेटर, तो आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर, नाम है इनका एंड्रू साइमंड्स। और इनकी कार दुर्घटना के दौर में दौरान मृत्यु हो गई, डेथ हो गई। तो कौन ये, तो सभी लोग जानते हैं, इनकी फोटो आप देख लीजिएगा। तो नाम हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया से, नाम है एंड्रू साइमंड्स। और जितने भी हम डेटा यहां भी करवा रहे हैं ये सारे महत्वपूर्ण निधन है और इनको हम हाईलाइट थोड़ा फास्ट कवर भी कर रहे हैं क्योंकि यहां से एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो कैटेगरी पूछेगा, लेकिन ये कैटेगरी एग्जाम में भी सही कर ली तो सिलेक्शन हो गया, क्योंकि यहां से क्वेश्चन एग्जाम में एक दो क्वेश्चन बनते हैं और यही एक दो नंबर हैं जो हमें सफलता और सिलेक्शन की सीढ़ी में कहीं ना कहीं पहुंचाएंगे। ठीक है, तो दोस्तों आज की क्लास में इतना ही। फिलहाल आज हमने जो महत्वपूर्ण निधन हाईलाइट्स थे वो हमने कवर किए, तो उम्मीद है आपके एग्जाम में यहां से क्वेश्चन जो बनेंगे आप लोग आसानी से कर लेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद and thanks so much guys.